हेलो दोस्तों तो एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागा था Mr. Creator Dude की एक और फ्रेश वीडियो तो गाइज एक बार फिर से मैं हाजूर आपकी खिदमत में एक नए टूल के साथ जो की है ये डांग चेन कंपनी की तरफ से आने वाला वूड ट्रिमर मशीन और इसका मॉडल नंबर है DMPO26 अगर आप लोग वूड ट्रिमर मशीन के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं यहां पर आपको बता दू कि यह वूड ट्रिमर मशीन जो होती है यह लगलियों के जो एजेज होते ह है या प्लाइवूड के जो होते हैं उनको मोल्ड करने के लिए या उनको फिनिष करने के काम में यह मशीन ली जाती है अगर आप माइक अब चिपकते हैं और उनके एजेज भी बराबर करना जाते हैं तो इस मशीन से आप लोग काम कर सकते हैं पीवीसी माईका हो या कोई नॉर्मल वुड माइका जो भी होते हैं उन सब के आप एजेस को बहुत अच्छे से इस से ट्रिम कर सकते हैं और फिनिश बहुत अच्छे से दे सकते हैं इस मशीन के जरीए तो दोस्तों अगर बात करें इस मशीन की स्पेसिफिकेशन की तो ये मशीन जो है साड़े 300 वाट की पावर के साथ आती है और ये मशीन 30,000 आर्पियम पे काम करती है 30,000 आर्पियम जोनने में जादा लग計 वाकिन जो वह तर्मर मसीन होती है वह जादा एसी आर्पियम पे काम करती है तर्यूंटी जो भी रौटर बित या ट्रिमर बित यूज होती है वह 6.35 mm वाली यूज होती है या शिक्सपॉइंटρείप ले sıूज होती ही यानि के बॉक्स में हमें क्या-क्या मिल जाता है तो उसके लिए हमें इसको यहां से कट कर लेना है वाकि उससे पहले हम देख लेते हैं कि यह मशीन की बिलिंग कितने की है यह मशीन मुझे कितने की पढ़ी है यहां पर आप यह देख सकते हैं अगर आपको डी कैमरा फोकस कर पा रहा हो तो 1881 रुपए की यह मशीन मुझे पढ़ी है बाकी बॉक्स ओपें करके देखते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या मिलता है तो गाइस बॉक्स में हमें सबसे पहले मिल जाती है यह कुछ चीजें यह है यूजर मैनुवल पन्नी को जादा ही स्ट्रॉंग है पन्नी भट गई तो इस पॉलेधीन में हमें मिल जाती है एक वारंटी कार्ड और साथ में एक यूजर मैनुवल भी मिल जाता है यूजर मैनुवल तो हम लोग के जादा काम नहीं आता लेकिन एक बड़ नजर मारना जादा अच्छा होता है पाकि इसमें हमें साथ में कुछ कारपन ब्रसेश मिल जाते हैं इस मशीन के और ये दो रेंच मिल जाती हैं जो की जाद बाते हैं इसमें राउटर बिट लगाने के काम में आने वाली है और यहां पर कुछ ऐसी दिखती है हमारी ये राउटर मशीन और यहां पेस का स्विच लगा हुआ है ये कारपन ब्रसेश लगाने की जगा है और बाकी चीज़े तो भी हम लोग देखेंगे बारी बारी से तो इस मशीन को भी आप साइड बे रखते हैं और बाक्स में एक ये एंगल मिल जाता है साथ में एक ये अटेश्मेंट मिल जाता है और साथ ही एक अटेश्मेंट और बाक्स में मुझे ये हटाने के बाद आपको ये एक अटेश्मेंट और देखने को मिलता है अभी हम लोग इनका यूज देखेंगे कि कैसे इनको यूज करना है बाकी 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 बाक्स आउटर बिट तो हम लोग को अलग से खरीदनी पड़ेगी यानि कि हम लोग ने बंदूक तो ले लिए है इसकी गोलिया भी अलग से लेनी पड़ेगी तो वह गोलिया यानि कि इस ट्रीमर मशीन की बिट लेने के लिए मैं तुरन्द मार्केट की तरफ दोड़ा और कुछ ऐ इसी बिट मुझे मार्केट मिली जो की 120 रुपए की एक बिट थी वैसे ये बिट आपको ऑनलाइन भी देखने को मिल जाएंगी कुछ इस रेट में तो मैं उन बिट को खरीदने का लिंक और इस डॉंक चेंग की मशीन को खरीदने का लिंक निचे डिस्क्रिप्शन में दे जाने की इस मशीन को आपरेशन का तरीका क्या है और इसके साथ जो अटैश्मेंट आते हैं उनको साथ में कैसे यूज कर सकते हैं सबसे पहले यहां पर आपनों देख सकते हैं कि कितनी आसानी से इस मशीन में ये राउटर बिट्स लगा सकते हैं इसके साथ ही जो दो जाती है उनका ही इस्तेमाल कर आप इसमें आप बड़े असाने से ये बिट्स लगा सकते हैं साथ ही मैं बता दूँ कि इस मशीन में को बहुत लंबी केबल मिल जाती है पूराण 9 फिट की केबल मिल जाती है और साथ भी केबल की क्वालिटी भी बहुत ज़दा हैवी ड्यूटी है बाकी मशीन में ही आपको एक डेप्थ कंट्रोल सेटिंग देखने को मिलती है जिससे आप बहुत आसानी से कितना गहराई पे राउटिंग करना चाते हैं वो चीज मेजर कर सकते हैं और मशीर पे ही एक स्केल भी बनी हुई है जिससे आपको ये करने में बहुत आसानी होती है और आल ये एक्सपीरिंस काफी अच्छा है क्योंकि इससे आप बहुत बारीक काम भी कर सकते हैं कि अच्छा है कि अच्छा आपके सामने है कुछ ऐसा रिजल्ट आया है इस मशीन से वैसे ट्रिम मशीन चलाने में मैं बिल्कुल नौस किया हूँ तो पहली बार में तो गडबड हो गया था लेकिन दूसरी बार में तो हो गया अब मशीन के साथ आने वाले अटेज्मेंट को भी मशीन के साथ ट्राइ करके देख लेते कि वो किस काम के लिए होते हैं और कैसा रिजल्ट आता है उनके साथ दरेंग किसования साथ एडा किसा बता हैं चिह लाओ रे खिजाड़ा, किस रचर किसाती हैं अपकित के अपक locks कर दोThis कर दो कर दो कर दो कर दो कर कर दो लाज बड़ना है प्रप्राइब लेओ है अपरें लेधे प्राइब प्रप्राइब तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं कि मशीन से काफी अच्छी फिनिसिंग आ रही है और ये देखे किते अच्छे से इसने माइका को ट्रिम कर दिया है तो गाइस उम्मिद है इस वीडियो से आपको अच्छे साइडिया लग गया होगी ये मशीन आपके लिए कैसी रहेग बाकि अगर वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं जल्दी अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई जैहिंद